Hello friends, KSR Academy Commerce Institute के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। हम बात कर रहे हैं सर फुल अकाउंटिंग सीखे सिर्फ 19 मिनट में। हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर हमारा जो पार्ट वन था उसके अंदर हमने क्या क्या कवर किया था वो हम डिस्कस करते हैं, और आज हम इस वीडियो के अंदर क्या डिस्कस करने वाले हैं वो भी हम कवर करते हैं। सबसे पहले कवर करते हैं कि सर प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने क्या किया था। सर what is accounting, यानी अकाउंटिंग क्या है, फाइव पिलर्स ऑफ अकाउंटिंग, यानी कि Tally के अंदर अगर आप वर्क करते हैं तो वहां पर आपको लेजर्स क्रिएट करने होते हैं और लेजर्स के आपको ग्रुप सेलेक्ट करने होते हैं। तो इसलिए आपको assets, liabilities, capital, income and expenses के बारे में बेटर नॉलेज होना चाहिए, जो हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर प्रोवाइड किया है। That means trading, profit and loss और बैलेंस शीट किस तरह से आपको शो होता है और आप अकाउंटिंग में भी किस तरह से प्रिपेयर करते हैं, ये हमने देखा था। इसके बाद हम चले थे सर Tally Prime में। Tally Prime में हमने कंपनी क्रिएट देखा था, एल्टर कैसे करते हैं, शट और डिलीट कंपनी, ये हमने देखा था। इसके बाद सर लेजर्स क्रिएट, कैपिटल के, परचेज के, sales, fix asset, expenses, income, loan, instalment, investment and drawing, ये सब कुछ हमने प्रीवियस क्लास के अंदर यानी कि वीडियो के अंदर कवर किया था। इसके बाद हमने वाउचर एंट्री देखी थी, F four, F five, F six, F seven, F eight और एफ नाइन, ये हमने प्रीवियस क्लास के अंदर कवर कर लिया था। आज हम क्या कवर करने वाले हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं सर इन्वेंट्री की। हमने प्रीवियस में सिर्फ अकाउंटिंग के ऊपर फोकस किया था, अब हम इन्वेंट्री के ऊपर फोकस करेंगे कि अगर कोई भी बिजनेस इन्वेंट्री मेंटेन करता है यानी कि स्टॉक मेंटेन करता है तो उनकी अकाउंटिंग कैसे होती है और Tally Prime के अंदर इसका यूज हम कैसे करेंगे। Group, godown, items, unit of measures, ये कैसे होगा। Then entry in purchase and sales with items, यानी कि आप ये सब कैसे क्रिएट करेंगे, उसकी एंट्री कैसे होगी। इसके बाद हम बात करेंगे जीएसटी की, what is GST, supply of GST, intra state inter state supply क्या होता है, आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी क्या है, इनपुट और आउटपुट्स के लेजर्स कैसे क्रिएट करेंगे, ट्रांजैक्शन कैसे रिकॉर्ड करेंगे, पार्टी लेजर्स हम आ, और आइटम वाइज जीएसटी के अंदर कैसे क्रिएट करते हैं वो हम देखेंगे। इसके बाद GSTR one, GSTR two B और जीएसटीआर थ्री बी की हम बात करेंगे। Trading PNL, profit and loss और बैलेंस शीट कैसे देखेंगे और स्टॉक समरी अगर आपको देखनी है वो कैसे देखेंगे। फ्रेंड्स ये सब कुछ अगर आप कहीं पे भी कोर्स करने के लिए जाते हैं, चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, वो आपको दो या ढाई महीने में सिखाते हैं। वो आज हम आपको ओनली फॉर 90 टू 120 मिनट्स के अंदर हम ये सब कुछ कवर करेंगे और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में। वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप ये चाहते हैं, ये याद रखें सर आपको तो क्या है, हम अगर वीडियो देखेंगे तो सर आपको तो यूट्यूब पैसे देगी, सर यूट्यूब पैसे देगी वो एक अलग चीज़ है, लेकिन इससे आपको वो नॉलेज मिल रहा है जो नॉलेज आपके फ्यूचर के लिए काम आएगा और इसके बेस पे डेफिनेटली आप पैसा कमाओगे, क्योंकि आप अकाउंटिंग की पोस्ट पे जॉब करने के लिए जाओगे और वहां पर आपको सिर्फ इतना ही पूछा जाएगा अगर आप एक नॉर्मल अकाउंटेंट की जॉब के लिए जा रहे हो। एडवांस के लिए जा रहे हो तो एडवांस के लिए हमारा कोर्स है सर टैक्स कंसल्टेंट का, उसमें आप ज्वाइन हो सकते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर शेयर की हुई है। अगर इतना नॉलेज है फिर आप अकाउंटिंग में आप मनी कैलकुलेट कर सकते हैं, मनी गिन सकते हैं, आपको अच्छी सैलरी मिलेगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको यहाँ पर एक इमेज दिखाते हैं। ये इमेज है सर वैभव वायर नेटिंग कंपनी का एक इनवॉइस है, जो इनवॉइस उन्होंने दर्पण इंफ्रास्ट्रक्चर प्राइवेट लिमिटेड को सेल किया है। दैट मीन्स कि ये इसके लिए वैभव के लिए परचेज इनवॉइस है, सेल्स इनवॉइस है, और दर्पण के लिए ये परचेज इनवॉइस है। अब यहाँ पर क्या है सर, इनवॉइस नंबर है, उसकी डेट है, इसके बाद ट्रांसपोर्टेशन मोड है, व्हीकल नंबर है जिससे गुड्स ट्रांसपोर्ट हुआ है, डेट ऑफ सप्लाई है और जहाँ से प्लेयर्स ऑफ सप्लाई यानी कि गुड्स कहाँ से सप्लाई हुआ है। इसके बाद यहाँ पर ये प्रोडक्ट के नेम है, ये उसका एच एस एन कोड है, ये डिस्क्रिप्शन है, यहाँ पर क्वांटिटी है, यूनिट ऑफ मेजर जिसको हम बोलेंगे, वैल्यू है सर पर केजी क्या रेट है एंड अमाउंट है। इसके बाद यहाँ पर आपको जीएसटी कैलकुलेट किया हुआ है। तो ये सब कैसे रिकॉर्ड करेंगे यानी कि Tally के अंदर इसको कैसे रिकॉर्ड करेंगे, ये आज हम इस क्लास के अंदर कवर करने वाले हैं। अगर आप प्रैक्टिकल अकाउंटिंग कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं नॉर्मली इन्वेंट्री क्या होती है, क्योंकि स्टॉक मेंटेन करने का मतलब क्या होता है। जैसे कोई भी अगर हम सर बिजनेस करते हैं, कोई भी हम बिजनेस करते हैं तो उस बिजनेस में कोई ना कोई प्रोडक्ट हम यूज करते हैं, ठीक है, हम इसको गुड्स बोलते हैं। हमने प्रीवियस में देखा था, अगर वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो पहले आप प्रीवियस का वीडियो देख लीजिए, इसके बाद ये वीडियो देखिए, क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसे टर्मिनोलॉजी यूज होगी जो प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने कवर की थी। तो हमने गुड्स कवर किया था। गुड्स का मतलब ये होता है कि सर अगर आप कोई भी बिजनेस करते हो, जिस प्रोडक्ट का आपका बिजनेस है वो आप परचेज कर रहे हो और उस प्रोडक्ट को अगर आप सेल करते हो तो वो आपका गुड्स माना जाएगा। तो जब हम गुड्स परचेज करते हैं तो नॉर्मली हमने अकाउंटिंग में देखा था कि आपने कितने अमाउंट का परचेज किया, कि आपने फिफ्टी थाउजेंड, एटी थाउजेंड रुपीज़ का परचेज किया। लेकिन स्टॉक में क्या करते हैं सर, आपने कौन सा आइटम परचेज किया, सर उसकी क्वांटिटी क्या थी, सर पर रेट क्या थी, सर टोटल वैल्यू क्या थी, उसको आपने कौन से गोडाउन में रखा हुआ है, सर हमारे पास में अभी कितने एलईडी फॉर एग्जांपल पड़े हुए हैं, हमने कितने सेल किए, हमने टोटल कितने परचेस किए थे, पर आइटम हमको क्या प्रॉफिट हो रहा है, ये सब कुछ मैनेज करने के लिए हमको क्या करना होता है सर, स्टॉक मेंटेन करना होता है। ओके, स्टॉक मेंटेन आपका Tally के अंदर इन्वेंट्री के फीचर्स में होता है। Tally के अंदर तीन फीचर्स होते हैं, नॉर्मली इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। एक पार्ट है उसका अकाउंटिंग, दूसरा पार्ट है Tally का सर इन्वेंट्री, और तीसरा पार्ट है Tally का टैक्सेशन। Tally को इन तीन पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। हमने अकाउंटिंग के पार्ट को कवर कर लिया था, आज हम इन्वेंट्री और टैक्सेशन इन दो पार्ट्स को हम कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ तक अभी देखा कि सर ये बिजनेस स्टॉक का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पर आपको जब स्टॉक की बात आएगी तो आपको यहाँ पर क्या-क्या क्रिएट करना होगा और क्या-क्या यूज करना होगा। सबसे पहले हम बात करेंगे, आपको आइटम या तो क्रिएट करने होंगे।
जिस तरह से आपने लेजर्स क्रिएट किए थे उस तरह से आपको आइटम्स क्रिएट करने होंगे। इसके बाद उसको अगर आपको एडिट करना है तो एडिट कैसे करेंगे, अगर उसको आपको किसी डिलीट करना है तो कैसे करेंगे, ये हम देखेंगे। इसके बाद उसको आप किस में मेजर करते हो, यानी कि unit of measures. For example अगर हम बात करते हैं सर कोई मिल्क है तो मिल्क को किस में मेजर करते हैं, लीटर में। अगर हम बात करते हैं शुगर, शुगर को किस में मेजर करते हैं, केजी में। तो इस तरह से यूनिट ऑफ मेजर्स भी हमको क्रिएट करना होता है। इसके बाद हम देखेंगे कि सर उसको आपने कौन से गोडाउन में रखा हुआ है, यानी कि अगर हम गोडाउन वाइज भी मेंटेन करते हैं तो उसको कौन से गोडाउन में रखा हुआ है। इसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे कि ग्रुप वाइज, अब ग्रुप का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो आप ये समझ रहे हैं, यहाँ पर हम लेजर्स के अंदर जो ग्रुप देख रहे थे और यहाँ पर जो हम ग्रुप देख रहे हैं उसमें रात दिन का अंतर है। यहाँ के जो ग्रुप होंगे वो आपको कहीं पे शो नहीं होंगे, यानी कि आपका जो फिनेंशियल स्टेटमेंट होता है, ट्रेडिंग, प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट, वहाँ पर आपको कहीं शो नहीं होंगे। ये तो आपके सिर्फ एक स्टॉक्स को समराइज करने के लिए ग्रुप आपको क्रिएट करने होते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारा मोबाइल का बिजनेस है, ठीक है, मोबाइल और एलईडी का हमारा बिजनेस है, तो हम क्या करते हैं सर, मोबाइल परचेज करते हैं और एलईडी परचेज करते हैं, फिर उनको हम क्या करते हैं, सेल करते हैं। अब मोबाइल भी फॉर एग्जांपल हम तीन कंपनी के सेल्स करते हैं। एक हम सेल्स करते हैं सर सैमसंग के, दूसरा हम सेल्स करते हैं फॉर एग्जांपल एप्पल के, और तीसरा हम कोई अदर्स कंपनी के सेल्स करते हैं। अब हमको ये देखना है कि सर हमारे पास में सैमसंग के कितने मोबाइल्स पड़े हुए हैं, तो हमें सैमसंग का ग्रुप बना होगा, इसमें जितने भी आपके आइटम्स आएंगे वो सब आइटम्स आएंगे, item one number two, item number three, item number four, इस तरह से। एप्पल के जितने भी मोबाइल्स होंगे वो एप्पल के ग्रुप में आएंगे और अदर्स कंपनी के जितने भी मोबाइल्स हैं वो अदर कंपनी के ग्रुप में आएंगे। अगर हमको देखना है कि सैमसंग के कितने मोबाइल्स पड़े हुए हैं तो हमको सैमसंग के ग्रुप के अंदर जाना है, एप्पल के तो एप्पल में और अदर कंपनी तो अदर। फिर हमको ये देखना है सर हमको तो टोटल मोबाइल कितने हैं वो देखना है, तो सर आपको मोबाइल के ग्रुप में जाना है, तो आपको ये सभी भी दिख जाएंगे। इसी तरह से आप एलईडी, यानी कि आप जिस प्रोडक्ट का आप बिजनेस कर रहे हैं उसको अपने हिसाब से आप उसको समराइज कर सकते हैं। जैसे जैसे आपको ग्रुप क्रिएट करने होते हैं वैसे वैसे आप ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं। तो ये हमने थ्योरिकल कंसेप्ट को कवर किया। अब हम इसी की बात करते हैं कि सर जैसे ये आपका पास में इनवॉइस है, उस इनवॉइस के आधार पर हमको क्या, जैसे यही इनवॉइस अगर आपको रिकॉर्ड करना है तो आपको इन्वेंट्री के अंदर क्या करना होगा। तो इन्वेंट्री के अंदर सबसे पहले आपको आइटम्स क्रिएट करना है। आइटम क्रिएट करने से पहले हमको यूनिट ऑफ मेजर्स क्रिएट करना है और ग्रुप क्रिएट करना है। चलिए तो हम टैली की तरफ मूव करते हैं। टैली हमने एक्चुअली डाउनलोड एक्चुअली ओपन नहीं किया हुआ है, तो जस्ट सेकेंड हम टैली भी ओपन कर लेते हैं। हमने यहाँ पर टैली ओपन कर लिया है। टैली में हमने प्रीवियस में देखा था सर अगर आपको कुछ भी क्रिएट करना हो तो आपको क्रिएट के ऑप्शंस पे जाना है। जैसे आप क्रिएट के ऑप्शंस पे जाएंगे यहाँ पर आपको इन्वेंट्री मास्टर दिखेगा। हमने तीन देखा था, हमने तीन पार्ट में इसको डिवाइड किया हुआ है, एक अकाउंटिंग किया हुआ है, दूसरा इन्वेंट्री किया हुआ है और तीसरा स्टेटरी यानी कि टैक्सेशन किया हुआ है।
तो हमें चलना है सर यहाँ पर इन्वेंट्री के अंदर। इन्वेंट्री के अंदर सबसे पहले आपको चलना है सर यूनिट पे, यानी कि जो भी आप आइटम्स क्रिएट कर रहे हो उसका क्या यूनिट है। जैसे फॉर एग्जांपल हम मोबाइल की बात करते हैं तो मोबाइल को किसमें कन्वर्ट मेजर करते हैं, इसको हम नंबर्स में, तो यहाँ पर हम नंबर्स लिखेंगे। फॉर्मलनेस हम लिखेंगे सर NUMBER, ठीक है, और यहाँ पर हम इसको एक्सेप्ट कर देंगे। ओके, हम एक ही आइटम्स क्रिएट करते हैं, फिर जीएसटी एप्लीकेबल करेंगे, जीएसटी के बारे में थोड़ा नॉलेज लेंगे, इसके बाद हम आइटम्स भी क्रिएट करेंगे। अब क्या करना है सर, आपको सिंपल स्टॉक ग्रुप अगर आपको क्रिएट करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे हम करते हैं सर मोबाइल, मोबाइल को प्राइमरी में, में ही रखना है, यहाँ पर आपको नो ऑप्शन है, नो पे एक्सेप्ट कीजिएगा। अब इसमें आपको सैमसंग करना है, यानी कि अगर हम बात करते हैं सैमसंग मोबाइल, तो सैमसंग मोबाइल का आपने ग्रुप क्रिएट कर लिया। अब उसको आपको किसके अंदर रखना है, मोबाइल के अंदर रखना है, ठीक है। यहाँ पर हमने इसको कर दिया। इसके बाद अगर हम करते हैं सर एप्पल, तो उसको भी आपको मोबाइल के ग्रुप में रखना है। आप इस तरह से अलग अलग क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। ये हमने ग्रुप क्रिएट कर लिया। इसके बाद सर हमको जाना है स्टॉक आइटम। गोडाउन भी अगर आपको क्रिएट करना है तो आप कर सकते हैं। कौन से गोडाउन है, फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं इंदौर के गोडाउन, तो यहाँ पर हमने इंदौर गोडाउन ले लिया। फॉर एग्जांपल हम लेते हैं सर भोपाल गोडाउन, ये हमने भोपाल ले लिया, ठीक है। इस तरह से आप गोडाउन भी क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद आपको स्टॉक आइटम्स पे जाना है। स्टॉक आइटम्स में फॉर एग्जांपल आपने लिया Samsung J six black, Samsung J six black for example sixty four G B, इस तरह के मोबाइल्स आते हैं, उनके नाम लिख लिए। अब यहाँ पर आपको अंडर क्या रखना है, अंडर में आपको सैमसंग मोबाइल रखना है और यूनिट में आपको नंबर सेलेक्ट करना है। ओके, अभी इतना ही करना है, ड्यूटी हम बाद में बात करेंगे। ओपनिंग क्वांटिटी अगर आपका पहले से ऑलरेडी बिजनेस चल रहा है और आपके पास में कोई स्टॉक पड़ा हुआ है प्रीवियस ईयर का, तो वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्वांटिटी डालनी है और यहाँ पर आपको रेट डालनी है और यहाँ पर आपको वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। ये हमने एक आइटम्स क्रिएट किया। दूसरा हम करते थे for example Apple, Apple mobile 11 white, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एप्पल के अंदर लिखना है और आपको यूनिट नंबर सेलेक्ट करना है और सेव कर देना है। बस इतना आपको यहाँ पे करना है। इतना आपने आइटम्स क्रिएट कर दिया। आइटम क्रिएट करने के बाद अब आपको उसको क्या करना है, ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना है। तो आपको यहाँ पर वाउचर्स में जाना है और जैसे आप वाउचर्स में जाओगे आपको F8 या F9, अभी आप परचेस करोगे तो आपको F9 सेलेक्ट करना है। अब F9 हमने प्रीवियस में देखा था कि सर यहाँ पर हमने अकाउंट इनवॉइस को लिया हुआ है। इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा सर, चेंज मोड करना पड़ेगा। चेंज मोड के अंदर आपको यहाँ पर लास्ट में कॉर्नर में दिख रहा है चेंज मोड, तो यहाँ पर आप कंट्रोल के साथ एच प्रेस करेंगे, यहाँ पर आपका चेंज मोड का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर आपको आइटम इनवॉइस सेलेक्ट करना। जैसे आप आइटम इनवॉइस सेलेक्ट करोगे आपको इस टाइप का परचेस का डैशबोर्ड आपको दिख जाएगा। Supplier invoice number for example इसी की हम बात करते हैं। यहाँ पर हमारा जो भी सप्लायर्स इनवॉइस नंबर है उसकी हम बात करते हैं।
ठीक है, हट गया, वो बाद में देखते हैं। चलिए, तो यहाँ पर आपको क्या करना है सर, कोई भी सप्लायर्स का जो इनवॉइस नंबर है वो इनवॉइस नंबर इंटर करना है। तो जैसे हमने कोई इनवॉइस नंबर अपडेट कर दिया four five four five four five, date आप इंटर कर लेंगे। पार्टी नेम किससे आपने परचेज किया, फॉर एग्जांपल आपने महिपाल से परचेज किया हुआ है। अभी यहाँ पर हम कुछ नहीं इंटर करेंगे, जीएसटी आने के बाद हम थोड़ा सा और चेंज देखेंगे। परचेज लेजर में आपको आपको परचेज सेलेक्ट करना है। Name of items, name of items में क्या परचेज कर रहे हो सर, हम एप्पल मोबाइल परचेज कर रहे हैं। अब इसको आपको कौन से गोडाउन में रखना है, तो आपको यहाँ पर दो गोडाउन है, एक इंदौर का गोडाउन है और एक भोपाल का गोडाउन है। तो आपको इंदौर के गोडाउन में रखना है। कितनी क्वांटिटी है, फॉर एग्जांपल टेन क्वांटिटी, एक का रेट कितना है, फॉर एग्जांपल फिफ्टी थाउजेंड, तो आपके ये फाइव लाख रुपीज़ के आइटम्स आ गए। दूसरा, यहाँ पे आपके पास में सैमसंग जे सिक्स है, कौन से गोडाउन में रखेंगे, इसको आपको इंदौर के गोडाउन में रखना है। कितनी क्वांटिटी, दस, कितना रेट है, फॉर एग्जांपल ट्वेल्व थाउजेंड, one lakh twenty thousand. बस इस तरह से आपको आइटम्स वाइज एंट्री करनी है, सिंपल है। इस तरह से आपको क्या करना है सर, आइटम वाइज एंट्री करनी है। अब ऐसे ही ऐसे आपके क्या होगी सर, सेल्स होगा। सेल्स में जाएंगे, एफ एट प्रेस करेंगे, यहाँ पर पार्टी नेम फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं रुपेश, जिसको हमने गुड सेल्स किया हुआ है। Delivery note, dispatch document through destination क्या है, बिल और लैंडिंग नंबर क्या है, मोटर व्हीकल नंबर जो आपको इनवॉइस में भी दिख रहा था, वो सब कुछ हम यहाँ पे कवर करेंगे। इसके बाद इसको कंट्रोल ए से सेव कर देंगे और सेल्स में हम जाएंगे, प्रीवियस में हमने सेल्स के लेजर्स क्रिएट किए थे। अब नेम ऑफ आइटम्स में आपको वही आइटम्स जो आपके मोबाइल, अब आप कितने कौन से गोडाउन में आपके पड़े हुए यहाँ पर आपको दिख रहे हैं। इंदौर के गोडाउन में अभी आपके दस मोबाइल्स पड़े हुए हैं, जिसमें से आपको दो मोबाइल सेल्स करना है। फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ में हमने परचेज किया था, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ में हम सेल्स करते हैं, तो यहाँ पर आपको वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में सेल्स हो रहा है। ठीक है, एक ही मोबाइल हम सेल्स कर रहे हैं, दूसरे नहीं कर रहे हैं। अब इसको हम क्या करेंगे सर, सेव कर देंगे। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट्स में जाके, तो यहाँ पर आपको परचेज में दिखेगा, क्योंकि वहाँ पर हम परचेज क्यों सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पर परचेज इसलिए सेलेक्ट करते हैं क्योंकि यहाँ पर परचेज के अकाउंट में हमें दिखता है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अभी आपने यहाँ पे महिपाल से सिक्स लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में ये गुड्स परचेज किए थे। ठीक है, अगर स्टॉक वाइज अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा सर स्टॉक समरी में मोबाइल आपने एप्पल आपके पास में एट पड़े हुए हैं। एफ ट्वेल्व प्रेस करेंगे, ओपनिंग क्वांटिटी आपकी रेट, ओपनिंग क्वांटिटी, इस ऑप्शन को आप यस करेंगे, इनवर्ड को भी यस करेंगे, आउटवर्ड को भी यस करेंगे, तो सब डिटेल्स आपके पास में आ जाएगी। जैसे हमारे पास ओपनिंग कुछ नहीं था, इन्वेंट्री हमने दस परचेज किए, दो सेल्स किए, आठ अभी भी बचे हुए हैं, जो स्टॉक है हमारे पास में फोर लाख रुपए। ये एक सिंपल, यानी कि अगर बिना जीएसटी के अगर आपको एंट्री करनी है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं आगे जीएसटी की, जो कि हमारा मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इसको आप ध्यान से समझ लीजिएगा, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि जीएसटी अगर आपको एक बार समझ में आ जाएगा और आपके दिमाग में अगर एक बार बैठ गया तो फिर आप लाइफ टाइम उसको भूलोगे नहीं, और लाइफ टाइम अगर आप नहीं भूलोगे तो वो आपके लाइफ टाइम आपके काम आता रहेगा। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं sir what is GST. Okay, GST क्या है? तो GST normally goods and service पर लगने वाला टैक्स है। गुड्स और सर्विस पर लगने वाला टैक्स है जिसको हम बोलते हैं जीएसटी। गुड्स का मतलब हमने अभी अभी देखा था, जिसको हम प्रोडक्ट बोलते हैं, जिसको हम क्या करते हैं सर, मेजर करते हैं। किसी भी चीज़ में हमको उसको मेजर कर सकते हैं। और सर्विस का मतलब कि जैसे डॉक्टर, लॉयर, जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, इंश्योरेंस कंपनी, ये हमको क्या करती है, सर्विस प्रोवाइड करती है। बिफोर जीएसटी क्या था, प्रोडक्ट के ऊपर आपको वेट पे करना पड़ता था, जीएसटी पे करना पड़ता था, और भी बहुत सारे अलग अलग टैक्सेस थे। और सर्विस के ऊपर आपको सर्विस टैक्स पे करना होता था। यानी कि ये सब अलग अलग टैक्सेस थे। लेकिन अब क्या हो गया है, इन सबको उन्होंने एक कंबाइन करके एक ही टैक्स ले आए जिसको हम बोलते हैं जीएसटी। अगर आप गुड्स सेल्स करोगे तो भी आपको जीएसटी कलेक्ट करना है, और अगर आप सेल्स, सर्विस सेल्स करोगे तो भी आपको जीएसटी कलेक्ट करना है, अगर आप परचेस करोगे तो आपको जीएसटी पे करना है। अब सर क्या होता है, नॉर्मली हम मार्केट में जाते हैं, अब मार्केट में जाते हैं, किसी भी प्रोडक्ट को अगर हम परचेज करते हैं तो गवर्नमेंट हमसे जीएसटी लेती है, ठीक है। गवर्नमेंट हमसे क्या लेती है, जीएसटी लेती है। अब प्रोडक्ट के ऊपर आपको जीएसटी पे करना होता है, जो भी आप प्रोडक्ट परचेज करते हैं उसके ऊपर आपको टैक्स पे करना पड़ता है। लेकिन ये सर टैक्स गवर्नमेंट तो आपसे डायरेक्ट नहीं ले रही है ना। अगर आपको टैक्स पे करना है, फॉर एग्जांपल अगर आपने हंड्रेड रुपीज़ का कोई एक प्रोडक्ट परचेज किया जिस पर फॉर एग्जांपल फाइव परसेंट का टैक्स है, तो गवर्नमेंट को आप फाइव रुपीज़ दोगे क्या? नहीं सर, हम गवर्नमेंट को फाइव रुपीज़ नहीं देंगे। तो क्या होगा सर, इसमें सिनेरियो क्या है? इसमें सिनेरियो ये है कि सर गवर्नमेंट ने जो भी गुड सेल्स करता है, गवर्नमेंट ने बोला कि जो भी गुड सेल्स करता है उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी। क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी दी उनको? उन्होंने बोला कि सर आपका जो भी प्रोडक्ट है, आपका हंड्रेड रुपीज़ का प्रोडक्ट है, आप आपके हंड्रेड रुपीज़ लीजिए, लेकिन उसमें इस प्रोडक्ट पर हम आपको ये बोलते हैं कि पाँच परसेंट यानी कि सौ पे पाँच रुपया आप एक्स्ट्रा चार्ज कीजिए अपने क्लाइंट से, और ये पाँच रुपया हमको गवर्नमेंट को आप दे दीजिए। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उन्होंने किसको दी? जो सेल्स करता है। और सेल्स कौन करता है? जिस जो बिजनेस करता है। सिंपल चीज है, जो बिजनेस करता है वो गुड सेल्स करता है, और जो बिजनेसमैन है उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गवर्नमेंट ने कि आप जिसको भी गुड सेल्स कर रहे हो उनसे एक्स्ट्रा हम जो भी जिस प्रोडक्ट के ऊपर जितना परसेंटेज बोलेंगे उतना आप उनसे कलेक्ट करो और हमको दे दो। अब बिजनेसमैन ने बोला नहीं सर ऐसा तो नहीं होगा, हम ऐसे कैसे करें सर, सबको करना है क्या? कोई भी गुड्स चलेगा, छोटे व्यापारी को चाय कॉफी बेच रहा है क्या उसको भी करना है, छोटी दुकान लेके बेचा हुआ है क्या उसको भी करना है। तो गवर्नमेंट ने एक गाइडलाइन दी। गवर्नमेंट ने क्या गाइडलाइन दी सर? गवर्नमेंट ने ये बोला कि कोई बात नहीं, आप सभी नहीं कर सकते हो, हम उसका एक क्राइटेरिया रखते हैं। क्या क्राइटेरिया रखते हैं? अगर आपका एनुअल टर्नओवर, अगर आपका annual aggregate annual turnover 40 lakh rupees से ज़्यादा, फॉर एग्जांपल किसी किसी स्टेट में 20 लाख भी है, किसी किसी स्टेट में 10 लाख भी है, लेकिन ज़्यादातर स्टेट में 40 लाख है। अगर आपका टर्नओवर प्रीवियस ईयर का 40 लाख रुपीस से क्रॉस कर जाता है तो आपको जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। क्या करवाना होगा? आपको जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाना होगा अगर आपका 40 लाख रुपीस का टर्नओवर हो जाता है। तो जीएसटी में रजिस्ट्रेशन के लिए आपको नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे पैन कार्ड, आधार कार्ड, आपके बिजनेस का licence, rent agreement, photo, signature, bank details, ये सब रिक्वायरमेंट होती है और पर्सन जीएसटी डिपार्टमेंट से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करता है। जैसे ही रजिस्ट्रेशन वो करेगा उनके पास में एक जीएसटी नंबर आ जाएगा। जैसे ही उनके पास में एक 15 डिजिट्स का जीएसटी नंबर आता है, जिसमें आगे के दो दो डिजिट्स होते हैं वो स्टेट के कोड होते हैं, बाकी के 10 डिजिट्स उस पर्सन का पेन नंबर होता है और बाकी के 3 डिजिट्स एज पर गवर्नमेंट के हिसाब से उनको दे रखे होते हैं। तो ये 15 डिजिट्स का एक जीएसटीआईएन नंबर उस पर्सन को मिलता है। जैसे उस पर्सन को 15 डिजिट्स का जीएसटीआईएन नंबर मिल जाएगा, इसके बाद वो पर्सन क्या होता है सर, जीएसटी में रजिस्टर्ड हो जाता है। क्या हो जाता है सर? जीएसटी में रजिस्टर्ड हो जाता है। अब वो जीएसटी में रजिस्टर्ड, जैसे ही उसने जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लिया, जैसे ही उसने जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लिया, अब वो कोई भी गुड सेल्स करेगा, कोई भी गुड सेल्स करेगा उसको सामने वाली पार्टी से टैक्स कलेक्ट करना पड़ेगा। क्लियर? दैट मीन्स कहने का मतलब यह है कि यहां पर जीएसटी के अंदर नॉर्मली दो पर्सन्स होते हैं। जीएसटी के अंदर कौन पर पर्सन्स होता है, डीलर होते हैं। एक होता है सर रजिस्टर्ड डीलर, एक होता है रजिस्टर्ड डीलर और दूसरा होता है अनरजिस्टर्ड डीलर। ओके, एक होता है सर रजिस्टर्ड डीलर, दूसरा होता है अनरजिस्टर्ड डीलर। रजिस्टर्ड डीलर का मतलब होता है कि जिसके पास में जीएसटी नंबर है, जिसके पास में जीएसटी नंबर है। अनरजिस्टर्ड का मतलब होता है कि जिसके पास में जीएसटी नंबर नहीं है। अब ये अगर कोई गुड सेल्स करेगा, फॉर एग्जांपल उसने उसने फॉर एग्जांपल जिसने जिसके पास में जीएसटी नंबर है वो अगर गुड सेल्स करेगा हंड्रेड रुपीज और उस प्रोडक्ट पर फॉर एग्जांपल पाँच परसेंट का टैक्स है, तो ये पाँच रुपया अलग से चार्ज करेगा, यानी कि सामने वाली पार्टी से एक सौ पाँच रुपये चार्ज करेगा। और ये अनरजिस्टर्ड डीलर है और उसी प्रोडक्ट का रेट फॉर एग्जांपल हंड्रेड रुपीज है, तो ये पाँच रुपये चार्ज नहीं करेगा और सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड रुपीज उससे कलेक्ट करेगा। Got it my point? तो रजिस्टर्ड डीलर अगर कोई भी गुड सेल्स करता है तो वो सामने वाले पर्सन से टैक्स कलेक्ट करता है और अनरजिस्टर्ड पर्सन किसी से टैक्स कलेक्ट नहीं करता है। क्यों? क्योंकि उसके पास में जीएसटी नंबर ही नहीं है और वो जीएसटी में रजिस्टर्ड ही नहीं है। तो कितना टर्नओवर होना चाहिए आपका जीएसटी रजिस्ट्रेशन में? 40 लाख रुपीस। 40 लाख रुपीस तक है तो आप जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लेना नहीं है। लेकिन नॉर्मली किसी किसी केसेस में आपको जीएसटी में कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन लेना होता है और कभी-कभी आप वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन भी ले सकते हैं। वॉलंटरी का मतलब ये होता है कि अगर आप किसी कंपनी से गुड्स परचेज कर रहे हो और सामने वाली कंपनी बोलते हैं कि अगर आप जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लोगे तो ही हम आपको गुड्स सेल्स करेंगे, और आपका टर्नओवर है फॉर एग्जांपल ट्वेंटी लाख रुपीस, तो आपको मजबूरन से जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा क्योंकि सामने वाली टेरिटरी आपको फोर्स कर रही है। तो फिर आप जीएसटी में रजिस्ट्रेशन वॉलेंट्री आप ले सकते हैं। अगर आपने वॉलेंट्री भी रजिस्ट्रेशन ले लिया और आपके पास में रजिस्ट्रेशन नंबर आ गया तो आप कोई भी गुड सेल्स करोगे, कोई भी गुड आप सेल्स करोगे, आपको जीएसटी चार्ज करना है और वो चार्ज जो चार्ज आपने जीएसटी कलेक्ट किया है पार्टी से, वो आपको गवर्नमेंट को पे करना है। क्लियर है? चलो, तो यहां तक तो हमने सर क्या देखा, हमने ये देखा कि रजिस्टर्ड डीलर क्या होता है और अनरजिस्टर्ड डीलर क्या होता है। रजिस्टर्ड डीलर का मतलब जो जीएसटी में रजिस्टर्ड होता है। अब सर जो भी रजिस्टर्ड होता है हम उसकी बात करें, अनरजिस्टर्ड डीलर की हम बात ही नहीं करेंगे सर। जो रजिस्टर्ड जीएसटी में रजिस्टर्ड डीलर है उसकी हम बात करते हैं। अब जो रजिस्टर्ड डीलर होता है वो क्या करता है सर, वो गुड्स को परचेज करता है। क्या करता है सर, गुड्स को परचेज करता है और उसी गुड्स को वो क्या करेगा सर, सेल्स करेगा। क्लियर है? अगर मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है तो गुड्स को मैन्युफैक्चरिंग करके सेल्स करेगा, अगर कोई ट्रेडिंग बिजनेस है तो एज it is वो गुड्स किसी को सेल्स करेगा। हम यहां पर गुड्स परचेज करते हैं और गुड्स सेल्स करते हैं, ये दो तरीके से होता है। एक तो हम करते हैं सर विद इन स्टेट। किसे करते हैं? With in state. With in state का मतलब होता है कि आप एक ही स्टेट के अंदर है। फॉर एग्जांपल हम बात कर रहे हैं एमपी के और हमने किसी एमपी के ही किसी सिटीज से हमने कोई गुड्स परचेज किया, उसको हम बोलते हैं विद इन स्टेट। और दूसरा होता है सर इंटर स्टेट। इंटर स्टेट यानी कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट। फॉर एग्जांपल हम एमपी से हैं, हमने कोई यूपी से गुड्स परचेज किया, दैट्स कॉल्ड इंटर स्टेट। तो यहां पर आपके दो हैं, एक विद इन स्टेट जिसको हम बोलते हैं इंट्रा स्टेट बोलते हैं, जो ये आपका इंट्रा स्टेट होगा, और ये इसको हम बोलेंगे इंटर स्टेट। आपको ये ध्यान रखना है, इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट। अब यहां पर सर सिंपल है, जीएसटी आपके पास में नॉर्मली एक ही टैक्स है जीएसटी, लेकिन पहले क्या था सर, ध्यान से समझो, पहले क्या था, वेट था वो स्टेट गवर्नमेंट के पास में था, यानी कि अगर आप वेट जो पे कर रहे हो सीधा सीधा आपका चला जाता था स्टेट गवर्नमेंट के पास में। जीएसटी जो था वो था सर नॉर्मली सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, ठीक है, और सर्विस टैक्स जो आपका था वो भी था सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। तो यहाँ पर आपको अलग अलग डिसाइड किया हुआ था कि इसकी इनकम स्टेट की है तो वो वेट की है तो स्टेट में जाएगी, और सीएसटी और सर्विस टैक्स है तो वो सेंट्रल टैक्स के पास में, यानी कि गवर्नमेंट के, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में जाएगा। लेकिन सर जीएसटी पूरे कंट्री में एक ही टैक्स है, जीएसटी पूरे कंट्री में एक ही टैक्स है जिसको हम बोलते हैं वन नेशन वन टैक्स। जो जीएसटी का रेट यानी कि कोई किसी गुड्स का रेट आपके स्टेट में अगर पाँच परसेंट है, आप किसी भी अदर स्टेट से अगर आप परचेस करने के लिए जाओगे आपका सेम स्टेट मतलब पाँच परसेंट से ही आपको गुड्स मिलेगा। दूसरा इन्होंने बोला कि सर पेन बेस्ड सिस्टम, और क्या बोला सर उन्होंने, पेन बेस्ड सिस्टम, यानी कि आपके पेन के आधार पर आपको जीएसटी नंबर मिलता है। तो सर जीएसटी पूरे कंट्री के अंदर एक ही टैक्स है, तो स्टेट गवर्नमेंट को इनकम कैसे होगी और आपकी जो केंद्र की सरकार है यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट को इनकम कैसे होगी? तो उन्होंने क्या करा, टैक्स को तीन पार्ट में डिवाइड किया। सबसे पहला पार्ट उन्होंने किया जिसको हम बोलते हैं सर आईजीएसटी, दूसरा पार्ट उन्होंने किया सर सीजीएसटी और तीसरा पार्ट उन्होंने किया एसजीएसटी। जीएसटी को उन्होंने इस तरह से तीन पार्ट में डिवाइड किया। आई का मतलब उन्होंने बोला sir integrated goods and service tax, simple goods and service tax. CGST को उन्होंने बोला sir central goods and service tax और स्टेट को एस को उन्होंने बोला sir state goods and service tax. Clear हो रहा आपको? तो ये क्या है सर, ये तीन पार्ट है, एक आईजीएसटी है, एक सीजीएसटी है और एक एसजीएसटी है। ये जीएसटी के तीन पार्ट है। अब सर ये टैक्स कैसे लेविड करेगा? कोई भी पर्सन अगर किसी को गुड सेल्स कर रहा है, कोई भी पर्सन अगर किसी को कोई गुड सेल्स कर रहा है तो वो टैक्स कैसे चार्ज करेगा? फॉर एग्जाम्पल राम एक रजिस्टर्ड पर्सन है, ध्यान से समझना, बहुत इजी तरीके से मैं आपको समझा रहा हूं, अच्छे से समझ में आ जाएगा। राम एक रजिस्टर्ड डीलर है, उसने वन थाउजेंड रुपीज का कोई गुड्स और जिस पर पांच परसेंट का टैक्स था वो उन्होंने श्याम को सेल्स किया। किसको सेल्स किया? श्याम को उन्होंने सेल्स किया। ठीक है सर। अब क्या होगा, अब सबसे पहले सर ये डिसाइड होगा कि श्याम कौन से स्टेट में है, यानी कि श्याम अगर हमारे ही स्टेट यानी कि सेम स्टेट में है, श्याम अगर हमारे यानी कि सेम स्टेट में है तो उसको हम क्या बोलेंगे sir, intra state sales. Okay, intra state sales. जब भी इंट्रा स्टेट सेल्स होगा तो आपको इस तरह से टैक्स लगेगा, एक होगा सर सीजीएसटी और दूसरा होगा आपका एसजीएसटी। कितना कितना सर, फिफ्टी फिफ्टी, यानी कि सर 2.5% ये और 2.5% आपका ये। ओके, कब? जब आपका सेम स्टेट हो। अगर ये प्रोडक्ट अगर बारह परसेंट का होता तो सर ये कैसे होता, सर ये छह परसेंट ये होता, छह परसेंट ये होता। सर यही प्रोडक्ट अगर अट्ठाईस परसेंट का होता तो सर चौदह परसेंट ये होता और चौदह परसेंट आपका ये होता। दैट मीन्स कि अगर आप कोई भी गुड्स, कोई भी गुड्स या कोई भी सर्विस अगर आप सेम स्टेट से परचेस करते हो या फिर अगर आप सेल्स करते हो, सेम स्टेट से अगर आप परचेस करते हो या सेल करते हो तो आपको दो ही टैक्स चार्ज करने हैं और पे करना है, सीजीएसटी और एसजीएसटी 50-50%। क्लियर हो रहा है आपको यहां तक? आई होप कि यहां तक आपको इजी तरीके से समझ में आ रहा है कि यानी कि कोई भी गुड्स अगर हम सेम स्टेट में अगर परचेज कर रहे हैं तो भी सीजीएसटी एसजीएसटी, और सेल्स कर रहे हैं तो भी सीजीएसटी एसजीएसटी। अब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि फॉर एग्जाम्पल ये जो हमारा श्याम है, फॉर एग्जाम्पल ये जो हमारा श्याम है, ये श्याम फॉर एग्जाम्पल यूपी में अंदर है। कहाँ है सर? यूपी। यानी कि हम कहाँ है सर, हमारा प्लेस ऑफ सप्लाई क्या है, हम यूपी है, और गुड्स कहाँ पे जा रहा है सर, यूपी जा रहा है। अब एमपी और यूपी ये दोनों अलग अलग स्टेट है, इसलिए उसको हम क्या बोलेंगे सर, इंटर स्टेट बोलेंगे। अब इंटर स्टेट अगर सेल्स होगा तो इंटर स्टेट सेल्स बोलेंगे, और अगर परचेज होगा तो इंटर स्टेट परचेज बोलेंगे। क्लियर हो रहा है आपको यहाँ तक? चलो सर, अब सर अगर इंटर स्टेट सेल्स और परचेज होता कौन सा टैक्स लगाएंगे? तो सर हम यहाँ पर सिंपल एक ही टैक्स लगाएंगे जिसका नाम है आईजीएसटी। कितना? अगर प्रोडक्ट का पाँच परसेंट है तो पाँच परसेंट पूरा, अगर किसी प्रोडक्ट का बारह परसेंट है सर बारह परसेंट पूरा, अगर किसी प्रोडक्ट का अट्ठारह परसेंट है अट्ठारह परसेंट पूरा। क्लियर हुआ है? तो यहाँ पर हमने क्या देखा, यहाँ पर हमने दो चीजें कवर की है, उसको थोड़ा सा क्विक इस नोट्स बना के इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। Same to same intra state, यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, मैं अच्छे से लिख रहा हूं यहाँ पे इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट। ठीक है, इंट्रा स्टेट में कौन सा, सीजीएसटी और एसजीएसटी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, ओके, और इंटर स्टेट में आपका आईजीएसटी। अब ध्यान से समझना, अगर हम यहां पर बात करते हैं सर परचेस की, इंट्रा स्टेट के साथ अगर हम ऐड कर लेते हैं परचेस, क्या ऐड कर लेंगे सर, परचेस, और अगर इसके साथ में इसका सब यहां पर और लिख लेते हैं सर इंट्रा स्टेट सेल्स और इंटर स्टेट सेल्स। क्लियर है? चल अगर हम बात करते हैं यहां पर भी आपका सीजीएसटी लगेगा sir, for example two point five percent, SGST for example two point five percent, और यहां पर लगेगा सर आपका एसजीएसटी फॉर एग्जांपल फाइव परसेंट। Clear हो रहा है? चलो अब बात कर रहे हैं कि अगर हम सर कोई भी गुड्स परचेस करेंगे, ध्यान से समझना आप, अगर हम कोई गुड्स परचेस करेंगे तो जब भी हम कोई गुड्स परचेस करते हैं तो गुड्स हमारे यहाँ पे क्या होता है सर, गुड्स हमारे यहाँ पे क्या होता है, इन होता है। ध्यान से समझ रहे हो, अगर हम गुड्स परचेस करते हैं तो गुड्स हमारे यहाँ पे क्या होता है सर, इन होता है। तो इन होता है इसलिए हम उसको इनपुट बोलते हैं। इन होता है इसलिए जो टैक्स होता है इसको इनपुट बोलते हैं। तो यहां पर हम आगे लिखेंगे सर इनपुट।
ठीक है, यहां पर भी हम लिखेंगे सर इनपुट, यहां पर भी हम लिखेंगे सर इनपुट। क्लियर हो रहा है आपको? सिंपल है। अगर आप गुड्स परचेज कर रहे हो, गुड्स आपके यहाँ पे इन हो रहा है तो टैक्स भी इन हो रहा है, आप दे रहे हो लेकिन आपको टैक्स का जो फिगर है वो आपको मिल रहा है। तो इनपुट सीजीएसटी, इनपुट एसजीएसटी और इनपुट आईजीएसटी। अब अगर हम सेल्स करेंगे तो गुड्स क्या हो रहा है सर? आउट हो रहा है। तो आप ही बता दो क्या लिखेंगे सर यहां पे, आउटपुट, आउटपुट और output, simple, input output input output. तो ये आपके सर लेजर्स बन जाते हैं। अब आपके ये क्या बन जाते हैं सर? लेजर्स बन जाते हैं। अब इसको हम थोड़ा सा और Tally के हिसाब से हम कवर करते हैं। ये हमने थ्योरिकल कंसेप्ट के अंदर कवर किया, हम इसको क्या करते हैं सर, थ्योरिकल Tally के हिसाब से क्लियर करते हैं। अगर आप कोई भी गुड्स, ध्यान से समझना, अगर आप कोई भी गुड्स परचेस कर रहे हो, कोई भी गुड्स अगर आप परचेस कर रहे हो, तो जब भी हम गुड्स परचेस करते हैं, अभी अभी हमने देखा था यहाँ पे Tally के अंदर हमको यहाँ पे शो करना होता है। कहाँ पे शो करना होता है? तो Tally के हमको यहाँ पे शो करना होता है। ध्यान से समझना, यहाँ पे ये जो परचेज है यहाँ पे हमको शो करना होता है कि हमने कितना गुड्स परचेज किया। लेकिन अगर हम टैक्स की बात करते हैं, हम जीएसटी में अगर परचेज कर रहे हैं तो हमको ये भी परचेज करना होता है कि सर हमने इंट्रा स्टेट कितना परचेज किया और इंटर स्टेट कितना परचेज किया। क्लियर हो रहा है? इंट्रा स्टेट कितना किया और इंटर स्टेट आपने कितना परचेज किया, ये देखना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं sir, intra state purchase, intra state purchase and अगर आपका इंटर स्टेट से है तो आप यहां पे लिखेंगे sir inter state purchase, simple. Okay, got it my point. चलो, अगर हम बात करें कोई प्रोडक्ट अगर पाँच परसेंट का कर रहे हैं तो सर पाँच परसेंट आप लिख सकते हैं। कोई प्रोडक्ट अगर आप अट्ठारह परसेंट का कर रहे हैं तो अठारह परसेंट लिख सकते हैं, और कोई प्रोडक्ट अगर आप अट्ठाईस परसेंट का परचेस कर रहे हैं तो अट्ठाईस परसेंट। सेपरेट प्रोडक्ट वाइज भी आप रेट कलेक्ट कर सकते हैं। ओके, अब सर इंट्रा स्टेट परचेस होगा तो इसके साथ में टैक्स के कौन से दो लेजर्स बनेंगे? इंट्रा स्टेट होगा तो टैक्स के कौन से दो लेजर्स बनेंगे? तो यहां पर हमारे बनेंगे sir input CGST at the rate, at the rate नहीं लिखना हमको, इनपुट एसजीएसटी, वो हम आगे देखेंगे Tally के अंदर किस तरह से आप क्रिएट करते हैं। और इंटरस्टेट में इनपुट आईजीएसटी, बस इस तरह से आपको लेजर्स क्रिएट करना है। क्लियर हो गया। अब सेल्स होगा आपका, परचेस की जगह आपका क्या हो जाएगा सेल्स, तो इन की जगह क्या हो जाएगा आउट, इन की जगह क्या हो जाएगा आउट हो जाएगा। क्लियर हो रहा है? चलो सर ये तो हमको क्या करने होंगे सर, हमको लेजर्स क्रिएट करने होंगे। अब फिर हम जब जीएसटी के अंदर जाते हैं तो हमें पार्टी वाइज भी देखना होता है। सर पार्टी वाइज क्या देखना होता है? पार्टी के जो लेजर्स होते हैं उनमें हमको जीएसटी नंबर इंटर करना होता है। अब जीएसटी नंबर क्यों इंटर करना होता है? क्योंकि जब भी हम जीएसटी के रिटर्न फाइल करते हैं, जीएसटी के हम रिटर्न फाइल करते हैं, हमारे जीएसटी के नॉर्मली थ्री रिटर्न्स हैं। एक, हम जो भी गुड सेल्स करते हैं, जो भी हम गुड सेल्स करते हैं उस सेल्स की डिटेल्स करने के लिए हमारे पास में जीएसटी आर वन है। परचेस की डिटेल्स के लिए हमारे पास में जीएसटी आर टू है और पेमेंट करने के लिए आपके पास में रिटर्न है G S T R three B. अब आगे थोड़ा और मैं डिटेल में अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूंगा कि ये क्या है सब, ठीक है। अब हम बात करते हैं नॉर्मली जीएसटी आर वन। GSTR one के अंदर जो डिटेल्स जाती है वो दो तरीके से जाती है। एक जाती है sir B to B. B to B का मतलब होता है कि सर हम भी रजिस्टर्ड है और सामने वाली पार्टी भी रजिस्टर्ड है। और बी टू सी यानी कि सर हम तो रजिस्टर्ड है लेकिन सामने वाली पार्टी अनरजिस्टर्ड है। क्लियर है? सामने वाली पार्टी अनरजिस्टर्ड है। सर देखा जाए तो जीएसटी बहुत बड़ा है, मैं आपको इतने छोटे से टाइम में इतना डिटेल में जीएसटी एक्सप्लेन नहीं कर सकता। अगर आपको डिटेल में जीएसटी सीखना है तो हमारा टैक्स कंसल्टेंट का कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर जीएसटी एक्सपर्ट का भी कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके अंदर हम डिटेल में आपको वहाँ पे पढ़ाते हैं। तो यहाँ पर हम नॉर्मली हमारे अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप कहीं पर भी जॉब करने के लिए जा रहे हो तो इसके कितना नॉलेज चाहिए वो नॉलेज आपको इस वीडियो में दे रहे हैं। तो यहाँ पर हम जब भी सर जीएसटीआर वन फाइल करेंगे तो आपको यहाँ पर B to B, B to C, B to B का मतलब होता है रजिस्टर्ड। तो सामने वाली पार्टी अगर रजिस्टर्ड है, सामने वाली पार्टी अगर जीएसटी रजिस्टर्ड है तो उसके लेजर्स में उसका जीएसटीएन नंबर हमको इंटर करना पड़ेगा। Got it my point. उसके लेजर्स में हमको क्या करना पड़ेगा सर, जीएसटी नंबर इंटर करना पड़ेगा और उसका प्लेस ऑफ सप्लाई यानी कि सर वो कौन से स्टेट से बिलोंग करता है उसके हिसाब से हमको टैक्स भी चार्ज करना है, तो उसके लेजर्स में हमको वो सब कवर करना होगा। क्लियर है? अब हम देखेंगे आगे जीएसटी के लेजर्स आप कैसे क्रिएट करोगे और उसके अंदर आप किस तरह से एंट्री करोगे। अब हम जीएसटी के आगे बात करते हैं कि सर नॉर्मली क्या होता है कि आप जो भी गुड्स परचेज करते हैं उसकी एक एंट्री कर दोगे और जो भी गुड्स आप सेल्स करोगे आप उसकी एंट्री कर दोगे। अब क्या होगा सर, जीएसटी की एंट्री करने के बाद अगर आप जीएसटी रजिस्टर्ड हो तो आपको जीएसटी के कुछ कंप्लायंसेस फॉलो करना पड़ता है। क्या कंप्लायंसेस फॉलो करने पड़ते हैं, ध्यान से समझना। सर आपको जीएसटी के हर मंथली रिटर्न फाइल करना होता है। क्या रिटर्न फाइल करना होता है? जीएसटी के हर मंथली आपको रिटर्न फाइल करने होता है। अब यहां पर हम अगर गुड सेल्स करते हैं तो उसकी डिटेल्स हमको देनी होती है गवर्नमेंट को एक तारीख से लेके दस तारीख। कैसे? जैसे फॉर एग्जांपल अभी मंथ चल रहा है हमारा जून, हमारा फिनिश हो गया, तो एक जून से तीस जून के बीच में आपने जितने भी सेल्स किए होंगे उस सेल्स की डिटेल्स आपको दस जुलाई तक आपको जीएसटीआर वन के एक फॉर्मेट में आपको देनी है। जीएसटीआर वन के एक फॉर्मेट में आपको देनी है, ठीक है। तो यहां पर आपको ये details GSTR one form file करना है। आप अगर रजिस्टर्ड डीलर हैं तो।
अगर आप हम बात करते हैं जीएसटीआर वन की, तो सर जीएसटीआर वन में कौन सी सेल्स की डिटेल जाती है? सेल्स की डिटेल जाती है, और सेल्स की डिटेल्स जाती है उसमें अगर आप बी टू बी सेल्स कर रहे हो, हमने अभी अभी देखा बी टू बी का मतलब सामने वाली पार्टी भी रजिस्टर्ड है और आप भी रजिस्टर्ड हो, तो आपको इनवॉइस वाइज डिटेल्स प्रोवाइड करनी होगी। कौन सी डिटेल्स है? इनवॉइस वाइज डिटेल्स आपको प्रोवाइड करनी होगी। और अगर हम बात कर रहे हैं सर बी टू सी की, तो यहां पर आपको परसेंटेज वाइज डिटेल्स प्रोवाइड करनी होगी। जैसे फॉर एग्जांपल ए है, ए को आपने तीन बिल भेजे, एक, दो और तीन, तो तीनों बिल आप सेपरेट सेपरेट दिखाओगे, इसकी डिटेल्स अलग दोगे, इसकी डिटेल्स आप अलग अलग दोगे, तो इसको बोलते हैं हम बी टू बी। अब ध्यान से समझो सर, यहां पर हमारे पास में यहां पर दो पार्टी है। कितनी पार्टी है? दो पार्टी। एक पार्टी जिसने गुड्स सेल्स किया और एक पार्टी जिसने गुड्स परचेज किया। ओके, तो यहां पर हम जो भी गुड्स सेल्स करेंगे वो हम हमारे जीएसटीआर वन के अंदर शो करेंगे कि हमने इस पार्टी को गुड्स सेल्स किया। अब वो गुड्स, वो इनवॉइस सामने वाली पार्टी के जीएसटीआर टू ए और जीएसटीआर टू बी के रिटर्न में शो होगा, टू बी के रिटर्न में शो होगा। क्यों शो होगा? क्योंकि ये उसके जीएसटीआर वन के अंदर शो कर रहे हैं, तो इसके यहाँ पे शो होगा। अच्छा, यहाँ पे शो होने से क्या होता है, ध्यान से समझना। तो यहाँ पे शो होने से क्या होता है, तो हमारे पास में हमने दो रिटर्न देख लिए। जीएसटीआर वन जो होता है वो सेल्स का रिटर्न होता है और जीएसटीआर टू ए टू बी जो रिटर्न होता है वो परचेज का रिटर्न होता है। तो सर परचेज के रिटर्न की हमको क्या रिक्वायरमेंट है? क्योंकि सर हम जिससे भी गुड्स कलेक्ट कर रहे हैं वो हम गवर्नमेंट को पे कर देंगे। नहीं सर, ऐसा नहीं है, ध्यान से समझो। हम आगे पॉइंट्स कवर करते हैं सर। इनपुट टैक्स क्रेडिट, ये भी पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम जीएसटी की बात करते हैं तो इनपुट टैक्स क्रेडिट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जीएसटी का। अब इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या होता है? हम क्या करते हैं सर, गुड्स परचेज करते हैं, बिल्कुल सर परचेज करते हैं, उस पर हम टैक्स पे करते हैं और वो पर्सन टैक्स गवर्नमेंट को पे करता है। Am I right? Yes sir. हम जो टैक्स है वो एक किसी अदर पर्सन को पे करते हैं, यानी कि जिसको हम बोलते हैं indirect tax. Tax shifted from one person to another. ये जो टैक्स है एक पर्सन से दूसरे पर्सन को शिफ्ट कर दिया जाता है, ठीक है। तो हमने जो भी टैक्स पे किया परचेस के टाइम पे, जो भी टैक्स पे किया, फॉर एग्जांपल हमने वन थाउजेंड रुपीज का गुड्स परचेस किया था, जिसके ऊपर हमने नाइन्टी रुपीज और नाइन्टी रुपीज नाइन नाइन परसेंट के हिसाब से टैक्स पे किया, ग्यारह सौ अस्सी रुपये हमने सामने वाली पार्टी को पे किया। अब यही गुड्स हम किसी को सेल्स करेंगे।
यही गुड्स हम किसी को सेल्स करेंगे सर, ग्यारह सौ रुपये हमारा प्रोडक्ट होगा और उस पर हम अगर नाइन परसेंट के हिसाब से करते हैं तो ninety nine rupees, ninety nine rupees और ये जो भी आपका अमाउंट आ जाएगा सर आठ अठारह नौ two one two nine eight for example, ये आपका अमाउंट आ गया। अब क्या हो गया सर, आपने ये जो टैक्स है, ये टैक्स है आपका आउटपुट है, क्लियर है। ये क्या है सर, ये आपका आउटपुट है। अब इसको सीजीएसटी एसजीएसटी मानो आप, ये है सर आपका इनपुट है, क्योंकि हम परचेज के समय क्या करते हैं सर, इनपुट हमने बोला था प्रीवियस में, आपको एक एक वर्ड से ध्यान रखना है। तो ये आपका आउटपुट है, ये आपका इनपुट है। अब गवर्नमेंट ने क्या बोला था कि सर सामने वाली पार्टी से आप टैक्स कलेक्ट करो, तो हमने फॉर एग्जाम्पल राम से ये टैक्स कलेक्ट किया था, फॉर एग्जाम्पल हमने राम को गुड सेल्स किया और राम से ये हमने टैक्स कलेक्ट किया वन नाइनटी एट रुपीज का। अब ये जो वन नाइनटी एट रुपीज का हमने टैक्स कलेक्ट किया, ये हमको गवर्नमेंट को पे करना है। अब गवर्नमेंट हमने बोलती है सर लाओ वन नाइनटी एट रुपीज, लाओ हमारे वन नाइनटी एट रुपीज, लाओ हमारे वन नाइनटी एट रुपीज। अब ये जो सेल्स है, ये सेल्स आपको जीएसटीआर वन के अंदर दिखानी है। ओके सर, हमने जीएसटीआर वन के अंदर दिखा दिया और दिखाते दिया, लेकिन सर इसका पेमेंट कैसे होगा? ये एक सौ अट्ठानवे यानी कि नाइनटी नाइन नाइनटी नाइन का पेमेंट कैसे करोगे? तो इसके लिए आपके पास में और तीसरा रिटर्न है जिसका नाम है G S T R three B. ये जो रिटर्न्स है, ये रिटर्न्स आपका पेमेंट का रिटर्न्स है, ठीक है। थोड़ा सा और हम स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर आपको समझाते हैं। अब सर क्या हुआ, ये जो सेल्स है, ये सेल्स आपने जीएसटीआर वन के अंदर शो किया, उसकी डिटेल्स आपके यहाँ पर आ जाती है sir. Outward supply, outward supply का मतलब होता है सेल्स कितनी आई सर, 99 और 99, ये आपका आ गया सर सीजीएसटी, ये आ गया आपका एसजीएसटी। टोटल आपको टैक्स पे करना है सर 198 रुपीज का। जीएसटीआर थ्री बी के अंदर ये फिगर आ गया कि सर आपको टोटल इतना टैक्स पे करना। हमने बोला सर शांति रखो मोदी जी, थोड़ी शांति रखो सर, हमने इन भैया को ऑलरेडी सर ये नाइनटी नाइनटी रुपीज का जो टैक्स पे कर दिया, इसका क्या सर, इसका क्या होगा? तो मोदी जी ने बोला एक काम करो, ये माइनस कर दो, एक काम करो ये माइनस कर दो। तो ये हमको कहां पे दिखेगा? ये हमको हमारे जीएसटीआर टू ए टू बी में दिखेगा कि सामने वाले पर्सन ने हम लोग गुड सेल्स किया है, हमने उनसे गुड्स परचेस किया है। अगर हमारे जीएसटीआर टू ए टू बी में दिखता है तो ही हम यहां पे माइनस कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं कर पाएंगे। तो यहां पर हमको हमारे रिटर्न के अंदर शो कर रहा है जीएसटीआर टू बी में। तो हम क्या करेंगे साहब, यहाँ पे इनवर्ड सप्लाई, इनवर्ड सप्लाई यानी कि इनवर्ड आपका जो भी टैक्स है, कितना टैक्स है सर, नाइन्टी रुपीज ये, नाइन्टी रुपीज ये, तो आपको ये वन एटी रुपीज आप क्या करो सर, एडजस्ट कर दो।
क्या करो एडजस्ट, यानी कि इनपुट टैक्स क्रेडिट, इसकी आप क्रेडिट ले लो और आप हमको कितना पे कर दो सर, आप हमको सिंपल ये अट्ठारह रुपये जो पे कर दो, कितना पे कर दो, अट्ठारह रुपये आप हमको पे कर दो। ठीक है सर, ये अट्ठारह रुपये हम गवर्नमेंट को बाय चालान के थ्रू जीएसटी का चालान क्रिएट करके हम बाय बैंक से उनको पेमेंट कर देंगे। क्लियर होगा आपको ये? तो इसको हम क्या बोलते हैं सर, ये जो सिनेरियो है इस पूरे सिनेरियो को इनपुट टैक्स क्रेडिट कहते हैं। अब इनपुट टैक्स क्रेडिट बहुत सारे अदर्स फैक्टर्स है कि इनपुट टैक्स क्रेडिट आपको कब मिलेगा, आपको कब नहीं मिलेगा, ब्लॉक इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या होता है, ये उसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, कौन कौन सी कंडीशंस होती है, ये सब कुछ डिटेल्स में हम अगर आप क्लास ज्वाइन करोगे तो वहां पर हम आपको एक्सप्लेन करेंगे। अभी आपको सिर्फ इतनी ही ज़रूरत है नॉलेज के लिए। अगर आप एज ए कहीं डेटा एंट्री ऑपरेटर एक सिंपल अकाउंटेंट की पोस्ट पे अगर आप जॉब करना चाहते हो तो आपको सिर्फ इतना नॉलेज की ज़रूरत है, सामने वाला आपसे इतना ही पूछेगा। ठीक है, तो यहाँ पर सर हमने देख लिया कि अगर आपको जीएसटी अगर इंटरव्यू में अगर आपको कोई पूछे कि जीएसटी के कितने रिटर्न्स होते हैं तो आप बता सकते हो सर जीएसटीआर वन होता है। अगर कोई पूछे सर जीएसटीआर टू ए टू बी किसका रिटर्न्स होता है, तो सर ये आपके परचेस का रिटर्न होता है। अब उसके अंदर डिटेल कहाँ से आती है, तो सामने वाले पर्सन जिसके जीएसटीआर वन के अंदर शो करता है तो उसको हमारे यहाँ हमारे जीएसटीआर टू ए टू बी में दिखता है सर। पूछे सर जीएसटीआर थ्री बी किसके लिए रिटर्न होता है, तो आप बता सकते हो कि सर ये जो पेमेंट के लिए रिटर्न्स होता है। और इसकी डिटेल्स आपके कहाँ से आती है, उसकी डिटेल्स आपके जीएसटीआर वन से सेल्स की आती है और जीएसटीआर टू ए टू बी से आपकी परचेस किया जाती है सर। तो जो टैक्स का पेमेंट बचेगा उसको क्या करना पड़ेगा सर, उसको टैक्स को पेड करना पड़ेगा। क्लियर है? ऐसे क्वेश्चन अगर आपको कोई इंटरव्यू में पूछे तो आप इसके आंसर चटाक से दे सकते हो, उसमें तो कोई प्रॉब्लम्स है ही नहीं। तो जीएसटी के पॉइंट को हमने यहाँ पर अच्छी तरह से समझ लिया। अब हम सिंपल सी बात करते हैं यहाँ पे, अब हम उसको जीएसटी के अंदर टैली में किस तरह से ऑपरेट करेंगे ये हम देख लेते हैं। चलिए अब ध्यान से समझते हैं, ये हमारा जीएसटी। अब आपको क्या करना है कि अगर आप पहले जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं थे, पहले आप जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं थे, थोड़ा सा पानी पी लेते हैं सर, आप भी पानी पी लो क्योंकि बहुत टाइम हो गया। ठीक है, चलो अब हम पहले जीएसटी में रजिस्टर नहीं थे, हमने बाद में जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाया। तो हमको क्या करना पड़ेगा सर, हमारे यहाँ पर जीएसटी में एक्टिव करना पड़ेगा। इसके लिए आपको यहाँ पर एफ इलेवन प्रेस करना है, कंपनी फीचर्स में जाना है, टेली फीचर्स में, और यहाँ पर आपको टैक्सेशन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप टैक्सेशन के ऑप्शन पर जाओगे यहाँ पर आपको यस करना है। यस करने के बाद आपकी एक विंडो ओपन हो जाएगी। उस विंडो में आपका रजिस्ट्रेशन स्टेटस आपका एक्टिव है, स्टेट क्या आपका, किस स्टेट से आप बिलोंग करते हो, तो हम मध्य प्रदेश से। रेगुलर टाइप यानी कि सर ये जो जीएसटी है ये रेगुलर है या कंपोजिशन स्कीम है। कंपोजिशन स्कीम क्या होता है सर, ये अलग ही वीडियो है पूरा हमारे चैनल पर है कंपोजिशन स्कीम्स का, वहाँ पे आप देख सकते हैं। ऐसा से अदर टेरिटरी नहीं है सर। जीएसटीआईएन नंबर आपको यहाँ पे इंटर करना है, तो हम किसी का एक जीएसटीआईएन नंबर इंटर कर लेते हैं। परफेक्ट जीएसटीआईएन नंबर इंटर कर लेते हैं तो आपके लिए थोड़ा ईजी हो जाएगा। जैसे हम two three A G E.
P B nine six nine two B one Z O. ये हमने वो गलत कैसे हो गया, देखो जीएसटी नंबर गलत है तो आपको यहाँ पे बता देगा, ठीक है। अब sir periodical of GSTR one, यानी कि सर जीएसटीआर वन जो सेल्स का रिटर्न्स है वो आप मंथली फाइल करना चाहते हो या क्वार्टरली। यहाँ पर अगर आप क्वार्टरली, जिसको हम बोलते हैं आईएफएफ, तो हमने ऑलरेडी हमारे चैनल पे आप जीएसटी के प्लेलिस्ट में आप जाओगे तो वहाँ पर आपको और डिटेल्स में वीडियो आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो हम यहाँ पर मंथली फाइल कर रहे हैं। सर आपके ऊपर ई इनवॉइस एप्लीकेबल है, नॉर्मली पाँच करोड़ से ऊपर या टेन करोड़ से ऊपर अगर आपका कोई टोटल सेल्स हो तो आपके लिए ऊपर ई इनवॉइस एप्लीकेबल हमारे ऊपर अभी नहीं है। सर ई वे बिल एप्लीकेबल है? यस सर, हमको ई वे बिल जनरेट करना होता है। ई वे बिल जब जनरेट करना होता है थोड़ा सा हम इसके बारे में भी देख लेते हैं। अगर आप कोई भी गुड्स सप्लाई कर रहे हैं और आपका गुड्स की वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड रुपीज से ज़्यादा है तो आपको ई वे बिल जनरेट करना होगा। अब ई वे बिल जनरेट वही कर सकता है जिसका जीएसटी में रजिस्ट्रेशन है। तो जैसे आप ई वे बिल जनरेट करोगे, ई वे बिल के ऊपर भी पूरा डिटेल एनालिसिस का वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर डला हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं। जीएसटी की प्लेलिस्ट में जाइए, आपको वहां पर सभी जीएसटी के वीडियोस मिल जाएंगे। तो आप वहां पर देख लीजिए कि सर ई वे बिल आपको कब जनरेट करना है, कब कैंसिल कर सकते हैं, कब कौन कौन से कंसाइनी अलग है तो क्या होगा, ये सब कुछ आपको वहां पर। इसके बाद सर हम बात करते हैं एप्लीकेबल फ्रॉम, यानी कि ये जीएसटी आपके लिए एप्लीकेबल कब हुई थी, तो आप फर्स्ट अप्रैल 2023। ऐसे तो एप्लीकेबल कब हुई थी, फर्स्ट जुलाई 2017। याद रखिएगा अगर कोई इंटरव्यू में पूछे कि जीएसटी हमारे इंडिया के अंदर कब लॉन्च हुआ था, तो फर्स्ट जुलाई 2017 को रात को मोदी जी ने घंटा बजा के जीएसटी को एप्लीकेबल किया था। Applicable for interstate, intrastate, yes sir interstate. Sir another GST registration number अगर आपका कोई है तो और भी आप डाल सकते हैं। फिर आप इस ऑप्शन को आप यस कर देंगे। जैसे ही आप यस करेंगे आपकी यहाँ पर ये डिटेल्स आएगी, इस डिटेल्स को आप क्या करेंगे, यस। अब आपका जीएसटी एक्टिवेट हो चुका है। अब क्या करना है सर, हमको जीएसटी के लेजर्स क्रिएट करना है। तो जीएसटी के लेजर्स हमने देखे थे कौन कौन से क्रिएट करने हैं। इसके अंदर यहाँ पर हम जाएंगे लेजर्स में। सबसे पहले हमको, हम अगर इंट्रा स्टेट परचेज कर रहे हैं तो हमको लेजर्स लिखने हैं सर, हमको लोकल परचेज भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो लोकल परचेज, अब इसको आपको किस हेड में रखना है सर, परचेज के हेड में रखना है, परचेज के हेड में रखना है। Type of ledgers non applicable, include SSC value calculation, अभी यहाँ पर आपको नॉट एप्लीकेबल करना है। जीएसटी एप्लीकेबल, इस ऑप्शन को आपको एप्लीकेबल करना है। अब यहाँ पर आपको एचएसएन एसएससी डिटेल्स यहाँ पर स्पेसिफिक डालने की जरूरत नहीं है, इसलिए यहाँ पर आप जाने दीजिए। लेकिन यहाँ पर जीएसटी रेट डिटेल्स यहाँ पर आपको करने की जरूरत है, स्पेसिफिक डिटेल्स here. अब ये जो गुड्स है, ये जो गुड्स भी आप सेल्स कर रहे हो ये टैक्सेबल है। अब जीएसटी रेट आप कौन से गुड्स परचेज कर रहे हो, यानी कि पाँच परसेंट का कर रहे हो तो पाँच परसेंट, बारह परसेंट का कर रहे हो तो बारह परसेंट, और अठारह परसेंट का कर रहे हो तो अठारह परसेंट। नॉर्मली क्या होता है सर, यहाँ पर आपको रेट इंसर्ट करने की ज़रूरत नहीं होती है अगर हम आइटम में रेट एंटर कर लेते हैं। हम आगे भी देखेंगे आइटम्स में, लेकिन कभी क्या होता है सर, अभी हम कैलकुलेट कर रहे हैं तो टैक्स का कैलकुलेशन नहीं ले रहा है, इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल फाइव परसेंट के हिसाब से रेट डालेंगे। अब ये गुड्स कौन सा आपका गुड्स है।
तो यहाँ पर बैक स्पेस जाके हम यहाँ पर क्या करेंगे sir, local purchase at the rate five percent का लेजर्स क्रिएट करेंगे, यानी कि ये सर पाँच परसेंट का जीएसटी है, जो भी पाँच परसेंट के गुड्स होंगे हम इस हेड के अंदर लेके, ठीक है। तो यहाँ पर आपने आ, सब कुछ कर दिया और इसके बाद आप क्या करना है, आपको सेव करना है। अब आपको क्या करना है सर, इनपुट सीजीएसटी और एसजीएसटी के लेजर्स क्रिएट करना है, क्योंकि हमने लोकल किया हुआ है। तो हम करेंगे सर इनपुट सीजीएसटी, यहाँ पर परसेंटेज इंटर नहीं करना, ये तो ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लेगा। ड्यूटीज एंड टैक्सेस आपको यहाँ पर इंटर करना है, इसमें आपको करना है जीएसटी, ठीक है। अब यहाँ पर सर आपका इनपुट है और सी है, सी का मतलब होता है सेंट्रल, तो आप यहाँ पे करेंगे सीजीएसटी, ठीक है। परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन इंसर्ट करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, नॉट एप्लीकेबल राउंड ऑफ कर सकते हैं, ओपनिंग बैलेंसेस नहीं होगा। इसके बाद क्या होगा sir, input SGST duties and taxes same to same ledgers बनेंगे, सिर्फ यहाँ पर आपका एसजीएसटी यूटीजीएसटी आ जाएगा, ठीक है। परसेंटेज इंटर करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। ये तो हमने कर लिया जीएसटी के लेजर्स। फिर सेल्स के रिजल्ट्स भी आपके एज इट इज ही बनेंगे, सेल्स के भी बना लेते हैं sir, local sales at the rate of five percent, ठीक है। यहाँ पर आएगा आपका सेल्स, यहाँ पर आपका नॉट एप्लीकेबल, एप्लीकेबल यहाँ पे, और यहाँ पर आपको क्या करना है सर, स्पेसिफिक डिटेल्स हियर, और इस ऑप्शन में टैक्सेबल और पाँच परसेंट और गुड्स, जो हमने परचेज में किया था वही हमको सेल्स में करना, कोई चेंजेस नहीं है सर, ठीक है। यहाँ आपने कर दिया। इसके बाद इसके लेजर्स होंगे सर आउटपुट सीजीएसटी, ये भी जाएगा सर ड्यूटीज एंड टैक्सेस में, जीएसटी सीजीएसटी जीरो परसेंट। देखो सेम टू सेम है, सिर्फ वहां पर आपका इनपुट की जगह आउटपुट हो रहा है, इसलिए मैं आपको फास्ट फास्ट बता रहा हूं सर, ताकि आप ही का टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। जीएसटी एसजीएसटी जीरो परसेंट, ये परसेंट जीरो परसेंट, ये परसेंट, क्लियर है। ये आपके सभी लेजर्स हमने अभी बना दिए। अब हमको चलना है सर आइटम्स में। कहाँ पे चलना है सर, आइटम्स में, जहां हमने स्टॉक आइटम्स क्रिएट किया था। स्टॉक आइटम्स हम जाएंगे यहाँ पर, जो भी हमारा लेजर्स बनाया हुआ है उसको एल्टर में जाएंगे, जहां हम चेंज कर सकते हैं। ये जैसे फॉर एग्जांपल स्टॉक आइटम्स हमने एप्पल का किया हुआ है। अब यहाँ पर आपके जीएसटी एप्लीकेबल हुआ तो यहाँ पर ये ऑप्शन आपका आ गया, जीएसटी एप्लीकेबल है, यस। अब आपको यहाँ पर H S and S S C details as per company stock group, अगर आपने कोई ग्रुप क्रिएट किया हुआ है उसमें अगर आप डेट डाल दोगे तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर ले लेगा। हम नहीं डाला इसके लिए हम यहाँ करेंगे स्पेसिफिक डिटेल्स here, इस प्रोडक्ट के लिए आपका स्पेसिफिक है तो एंटर कीजिएगा। एच एस एन कोड आप यहाँ पर जो भी इसका प्रोडक्ट का एच एस एन कोड है वो आप इंसर्ट कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिखना है लिख सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर रेट एंटर करनी है, स्पेसिफिक डिटेल्स here, टैक्सेबल कितना रेट है, फॉर एग्जाम्पल एटीन परसेंट का रेट है। अब यहाँ पर सर एटीन परसेंट का रेट है, नॉर्मली वो प्रोडक्ट वाइज अगर हम बात करते हैं तो एटीन परसेंट के हिसाब से कैलकुलेट करता है, लेकिन किसी रीजंस की वजह से, चाहे वो टैली में कोई मिस्टेक है, प्रॉब्लम्स है या कुछ भी है, इस तरह से क्रिएट करने से वो टैक्स कैलकुलेशन नहीं कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर ओपनिंग स्टॉक है तो आप यहाँ पे डाल दीजिए। सैमसंग में भी सेम टू सेम है सर।
यहाँ पर अगर आपको जो भी आपका कोड हो स्पेसिफिक और अट्ठारह परसेंट जो भी डेट है, फॉर एग्जांपल पाँच परसेंट ही डालता है, ठीक है, पाँच परसेंट। अब ये हमने सर इंटर कर दिया। अब आपको इतना करना है। दूसरा आपको पार्टी की लेजर्स में जाना है। जैसे फॉर एग्जांपल हमारा कौन था, महिपाल, ठीक है। अब यहाँ पर आपको महिपाल के अंदर जाएंगे, यहाँ पर आपको उसका G S T I N number compulsory लिखना है। ध्यान लगाना आपको उसका G S T I N number आपको यहाँ पे इंटर करना है। तो फॉर एग्जांपल जो भी आपका G S T I N number है two three double A double C D six nine five two H one Z Q, for example ये नंबर है, ठीक है। ये हमने सेव कर लिया। अब हम क्या करेंगे सर, परचेस करेंगे। तो हम वाउचर्स में जाएंगे। जैसे हम वाउचर्स में जाएंगे, परचेस पे सामने वाले का इनवॉइस नंबर है, फॉर एग्जांपल 2022 23/02, डेट आपकी आ जाएगी। पार्टी नेम कौन है सर हमारा, महिपाल है। अब यहाँ पर आपका रिसिप्ट नोट नंबर क्या है, डिस्पैच डॉक्यूमेंट नंबर क्या है, डिस्पैच थ्रू कैसे जा रहा है, तो फॉर एग्जांपल बाय रोड जा रहा है। डेस्टिनेशन आपका क्या है, तो फॉर एग्जांपल आपका डेस्टिनेशन इंदौर है। कैरियर नेम, एजेंट नेम क्या है उसका, बिल एल आर नंबर आपका क्या है, डेट क्या है, मोटर व्हीकल नंबर क्या है, जैसे for example M P thirteen M P thirteen G A double nine double six, ये फॉर एग्जांपल नंबर है, ठीक है। इसका एड्रेस आप पूरा इंसर्ट कर दीजिएगा, प्लेस ऑफ सप्लाई आपका ये है। अब आपको यहाँ पर कौन सा लेजर सेलेक्ट करना है, परचेज लेजर। तो हम पाँच परसेंट का प्रोडक्ट अगर परचेज कर रहे हैं तो आपको पाँच परसेंट वाला प्रोडक्ट आपको सेलेक्ट करना है। Name of items, name of items कौन सा है, फॉर एग्जांपल सैमसंग है हमारा। कौन सा गोडाउन में रखना वो तो हमने पहले भी ऑलरेडी कवर किया हुआ है सर। बस पहले का ये रेट था ऑटोमेटिक, इस बार रेट अगर बढ़ गया है तो रेट चेंज कर सकते हैं, ये आपने कर लिया, ठीक है। और आइटम्स अगर आपको इंटर करना है तो जितने भी आप इंटर कर सकते हैं यहाँ पर आप इंटर कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर जैसे ही आपका यहाँ पे ये टोटल है, जैसे आपका यहाँ पे ये टोटल है, इसके नीचे अगर आप आओगे तो यहाँ पर अब आपके लेजर्स यूज होंगे। कौन से लेजर्स, इनपुट CGST। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो 3750 का टैक्स ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर रहा है। इनपुट SGST 3750। अगर आप यहाँ पर देखना चाहते हैं कि कौन सा ऑप्शन है यहाँ पे, यहाँ पर टैक्स का options, GST registration data, just one second, related reports, okay. Tax analysis आपका यहाँ पर आता है, किस तरह से आपका टैक्स कैलकुलेट हुआ। आप ध्यान से देखेंगे ये लोकल परचेज था सर पाँच परसेंट, सैमसंग फोर्टी जी बी ही, परचेज वैल्यू एक डेढ़ लाख है और two point five percent, two point five percent के हिसाब से रेट कैलकुलेट हुआ है। ओके, तो यहाँ पर आपका टैक्स इस तरह से कैलकुलेट हुआ। अब आपका जो भी गुड्स है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से उसकी वैल्यू ज़्यादा है तो आप उसको यहाँ पे क्या करना, यस आपका ई वे बिल जनरेट हो जाएगा यहाँ से। तो हमने ये क्या किया सर, परचेज कर लिया। अब एज इट इज़ यही प्रोडक्ट अगर हमको किसी को सेल्स करना है तो सेल्स करेंगे, फॉर एग्जांपल रुपेश को करेंगे। जो भी डिटेल्स आपकी डालनी है आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। Local sales पाँच percent, name of item Samsung, कौन से गोडाउन में पड़ा हुआ है, फॉर एग्जांपल भोपाल वाले में, पाँच बेच देते हैं, बीस हज़ार की रेट लगाते हैं सर।
एक लाख, ठीक है। अब आपको क्या करेंगे सर, यहाँ पे और आइटम सर ऐड करेंगे। अब यहाँ पर आपको आउटपुट लगाना है, सीजीएसटी आउटपुट सीजीएसटी, ओके। अब कलेक्ट नहीं कर रहा है, क्यों नहीं कर रहा है समझते हैं सर। यहाँ पर आप इंटर करेंगे तो यहाँ पर आपने परचेज सेलेक्ट कर लिया है, ओके। चलो एक और चीज़ यहाँ पर ध्यान रखनी है कि सर ये जो हमने रुपेश का लेजर्स क्रिएट किया हुआ है यहाँ पे, उसका शायद हमने प्लेस ऑफ सप्लाई भी नहीं, इसका जीएसटी नंबर हमने नहीं लिखा हुआ सर, रेगुलर डीलर ये भी नहीं है, आ गया चलो, क्योंकि प्लेस ऑफ सप्लाई अगर नहीं होता है तो नहीं आता कि आपको गुड्स कौन से स्टेट में जा रहा है, सेम स्टेट में जा रहा है तो सीजीएसटी एसजीएसटी कलेक्ट करेगा। तो आउटपुट एसजीएसटी आपका 2500 2500, ठीक है। तो इस तरह से आपने क्या किया सर, ये परचेज कर दिया। अब आप जितने भी आपके सेल्स परचेज है एज इट इज ही होंगे सर, कोई चेंजेस नहीं होंगे। अगर आप 5% का कर रहे हो, 12% का कर रहे हो, 18% का कर रहे हो, सेम टू सेम होगा। हमने आइटम्स के अंदर स्टॉक राइट हमने डाल दिए थे, अब आपको यहाँ ऊपर स्टॉक सेल्स में डेट डालने की जरूरत नहीं होगी अगर आपका Tally सही तरह से वर्क कर रहा है तो। क्लियर हो गया। चलो अब इसको हम क्या कर लेंगे सर, सेव कर लेंगे। अब आपको ये रिपोर्ट कहाँ दिखती है, ध्यान से समझना। इंटर स्टेट भी आपका सेम होगा, वहां पर सिर्फ सीजीएसटी एसजीएसटी की जगह क्या आ जाएगा, सिर्फ आईजीएसटी आ जाएगा। अब आप यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस में जाएंगे तो आपको यहाँ पर ऐसे दिखेगा। देखो आपने लोकल परचेज 5% किया हुआ है और लोकल परचेज 5% आपने सेल्स भी किया हुआ है, ओके। अब अगर आप बैलेंस शीट्स में जाओगे और बैलेंस शीट्स के आप ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाओगे तो आपको यहाँ पे इस तरह से शो हो रहा है। क्या शो हो रहा है सर, इनपुट सीजीएसटी और इनपुट एसजीएसटी आपका 3750 है, 3750 है और आपने आउटपुट जीएसटी यहाँ पर इतना किया हुआ है, ठीक है। चलो एक काम करते हैं, हम थोड़ा सा ये रेट बढ़ा देते हैं ताकि हमको इनपुट एडजस्टमेंट की एंट्री भी करनी है, मुझे आपको बतानी है, तो वो भी मैं आपको यहाँ पे कर देता हूँ सर, ठीक है। चलो यहाँ पे फास्ट की जगह हम 8 कर लेते हैं और 1,60,000 में 9 कर लेते हैं, ठीक है। और ये हमने मोबाइल बेच दिया, चार हज़ार चार हज़ार का टैक्स आया। देखो अब सर यहाँ पे जो टैक्स है आउटपुट लाइक में 1500, इसका मतलब आपको पे करना है, ध्यान से समझना। इनपुट सीजीएसटी और इनपुट एसजीएसटी कितना आया था, 3750 3750 और 450 आपका आउटपुट है। अब आपको ये आउटपुट गवर्नमेंट को पे करना है, तो इसके लिए अब क्या एंट्री करनी है हमको, एंट्री हमको एक एडजस्टमेंट इनपुट को सेटअप करने की एंट्री होती है, वो हम देखेंगे। हम जाएंगे सर जेवी में, एफ सेवन में जाएंगे और जो भी आपका मंथ होगा उस मंथ की लास्ट डेट एंटर करेंगे। आउटपुट टैक्स जो है वो आपने क्रेडिट किया था, ये क्रेडिट किया था कि हमको गवर्नमेंट को पे करना है, इसलिए हम क्या करेंगे उसको डेबिट करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पर एंट्री बता देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा ईजी हो जाए, ध्यान से समझना। देखो यहाँ पे आपको जो आउटपुट टैक्स था ये आपने क्रेडिट किया था, तो क्रेडिट का मतलब ये होता है कि हमको गवर्नमेंट को पे करना है, तो हम गवर्नमेंट को पे करने के लिए डेबिट करते हैं। क्या क्रेडिट करेंगे सर, आउटपुट सीजीएसटी जो भी आपका उस मंथ का टैक्स है, फॉर एग्जांपल 500 रुपीज, आउटपुट SGST 4500 टू। अब आपके पास में इनपुट कितना सेट कर रहे हो सर, तो इनपुट सीजीएसटी कितना था हमारा, फॉर एग्जांपल देख लेते हैं कितना टैक्स था हमारा इनपुट में, 3750 3750, ठीक है, 3750 टू इनपुट SGST 3750। अब से बचा वो क्या होगा, वो होगा जीएसटी पेबल, कितना 1500। तो ये हो गया दोनों तरफ 9000 यहाँ पे हो गया और 9000 आपका यहाँ पे हो गया। क्लियर। अब ये एंट्री आपको टेली पे पास करनी है, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, हमको जाना होगा सर जेवी में। क्लियर, जेवी में जाना है, जेवी में हमको जाएंगे वाउचर्स में, वाउचर्स में जाएंगे, वाउचर्स में जेवी, जेवी में हम लिखेंगे सर आउटपुट सीजीएसटी कितना आएगा सर 4500। आपको हर मंथली एडजस्टमेंट करना, कब करना, हर मंथली, तो सर 4500 सेट करना है सर, इनपुट के सामने सेटअप करना आपको 3750, यहाँ पे अमाउंट गलत लिख लिया, ठीक है, और इनपुट एसजीएसटी आपका आ गया सर 3750। अब आपका जो टैक्स बचेगा उसके लिए आपको लेजर क्रिएट करना, ड्यूरिंग द ट्रांजैक्शन आप लेजर क्रिएट कर सकते हो। तो जीएसटी पेएबल, ओके, इसका ड्यूटीज एंड टैक्सेस भी हेड रख सकते हो या फिर करंट लाइबिलिटीज भी आप रख सकते हो, जो भी आपकी इच्छा हो वो आप रख सकते हो, ठीक है। ये 1500 आपका आ गया। अब इस 1500 का क्या करना है आपको, अब देखेंगे आप बैलेंस शीट आपकी, अब अगर आप आपकी बैलेंस शीट देखेंगे यहाँ पर आपकी जो ड्यूटीज एंड टैक्सेस था उसमें अमाउंट जीरो आ गया और जीएसटी पेबल में 1500 चला गया। ऐसे भी आपको 1500 यहाँ पर 1500 ही दिख रहा था, ये 1500 आपका यहाँ पे शिफ्ट हो गया। अगर आप यहाँ पर ड्यूटीज एंड टैक्सेस के लेजर्स दिखोगे आपको कुछ नहीं दिखेगा। ओके चलो, तो ये 1500 का आपको पेमेंट करना होगा। 20 तारीख हमारे जीएसटी जीएसटीआर 3 भी फाइल करेंगे उस समय, तो हम 20 को पेमेंट करेंगे। तो पेमेंट करने के लिए आपको F5 में जाना पड़ेगा और क्या लिखना है सर यहाँ पे जीएसटी पेबल कितना 15, कौन सी बैंक से करोगे, जो भी आपकी बैंक होगी बीओआई बैंक। चेक से करोगे, ऑनलाइन ही करते हैं हम नॉर्मली, तो ऑनलाइन का रेफरेंस नंबर आप डाल दीजिए। अब अगर आप बैलेंस शीट में देखोगे सर आप, तो ये बैलेंस शीट्स में आपको कुछ नहीं दिखेगा। जीएसटी पेबल भी आपका जीरो हो गया, ड्यूटीज एंड टैक्सेस भी आपका जीरो हो गया। अब अगर आपको स्टॉक देखना है, स्टॉक समरी अगर आपको देखना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। एप्पल के मोबाइल आपको इस तरह से आपको दिखेंगे।
इनवर्ड्स, आउटवर्ड्स, अगर आप ग्रुप वाइज देखना चाहते हैं तो भी आप ग्रुप रख सकते हैं। डिस्प्ले मोर रिपोर्ट में जाएंगे, इन्वेंट्री में जाएंगे, स्टॉक ग्रुप समरी अगर आप देखना चाहते हैं आप ये भी देख सकते हैं सर। मोबाइल के ग्रुप में देखते हैं तो आपको दो मोबाइल दिख रहे हैं। एप्पल में जाएंगे तो आपको एक मोबाइल दिख रहा है, सैमसंग में जाओगे तो आपको एक मोबाइल दिख रहा है। डायरेक्टली आप एप्पल के मोबाइल में भी जा सकते हैं, डायरेक्टली आप सैमसंग के मोबाइल में भी जा सकते हैं। ठीक है, ये आपको सभी एंट्रीज आपको यहाँ पे दिख जाएगी। ओके, गॉट इट। तो इतना हमने हमारे जीएसटी में कवर किया। अब सर आपको यहाँ पर देखेंगे जीएसटी में रिपोर्ट में, तो आपको जीएसटी की रिपोर्ट भी दिखती है। ये जीएसटी आर वन हमको दिखेगा, जीएसटी आर वन हमको दिखेगा कि हमने क्या क्या किया हुआ है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ sir uncertain transaction correction needed, इसलिए आपको यहाँ पर दिख रहे हैं क्योंकि हमने उनके जीएसटी नंबर नहीं डले होंगे, ये हमने यहाँ पर जो भी सेल्स किया होगा उनके जीएसटी नंबर नहीं डला, इसलिए यहाँ पर डिटेल्स आ रही है। यहाँ पर भी आपका क्या पूछ रहा है sir, details of party as invalid not specified, HSN आपने इंटर नहीं किया हुआ है, यूनिट ऑफ मेजर्स आपने क्रिएट नहीं किए हुआ है। तो ये कुछ एरर्स नॉर्मली अगर आती है तो उसको आप सॉर्ट आउट करेंगे। ये एक एरर आपकी यहाँ पर आती है, वो एरर मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ वो एरर क्यों आई थी। आप यहाँ पर जाएंगे सर यूनिट ऑफ मेजर में, इसमें जाएंगे यूनिट में। अब यहाँ पर आपको क्या करना होता है सर, यहाँ पे आपको नंबर सेलेक्ट करना होता है, ठीक है। ये तो एक एरर आपकी यहाँ पे चली जाएगी। देखिए अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपकी ये एरर आपकी यहाँ पे चलेगी, ठीक है। ये एरर आपकी एक यहाँ पे शायद ये आपकी एक एरर यहाँ पे चलेगी। H S N not valid, यहाँ पर आपने एच एस एन इंटर नहीं किया हुआ इसलिए भी आपको यहाँ पे डिटेल्स पूछ रहा है। आपने इस प्रोडक्ट का एच एस एन नहीं किया तो हम यहाँ पर उसका एच एस एन भी इंटर कर लेते हैं। ये एच एस एन आपका वैलिड नहीं कर रहा ऐसा बोल रहे हैं वो, क्लियर है। तो अभी हम तो यहाँ तक हमने ये कवर कर लिया, यानी कि सर इनपुट टैक्स क्रेडिट कर ली। इसके बाद हमने जीएसटी के रजिस्ट्रेशन नंबर सॉरी रिटर्न भी देख लिए, GSTR two A two B, सब कुछ हमने यहाँ तक जो एक नॉर्मल अकाउंटेंट्स को रिक्वायरमेंट होती है वो पार्ट पूरा पार्ट्स हमने कवर कर लिया। आई होप कि आपने इस क्लासेस दो वीडियो के अंदर, यानी कि 120 मिनट्स का वो वीडियो था, 60 मिनट का ये है, यानी कि तीन घंटे में आपने तीन महीने जैसा यहाँ पर आपने सीख लिया। अब प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। प्रैक्टिस के लिए अगर आपको एक्सरसाइज की ज़रूरत है तो आप हमारा Telegram ग्रुप है, आप वो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर शेयर की हुई है, वहाँ पर आप उस ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से आप हमारी एक्सरसाइज आप ले सकते हैं। या फिर हमारा एक WhatsApp Group भी है यूट्यूब का, वो भी आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं ग्रुप को। तो और आज की वीडियो में हमने बहुत कुछ कवर किया। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपके लिए कितना बेनिफिशियल है। और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much, have a nice day.